Hello friends, welcome back to my channel. तो आज के इस एनालिसिस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं स्टॉक्स के ऊपर, जिसको हम लोग नेक्स्ट Trading Session में Intraday में ट्रेड करेंगे। तो चलिए एनालिसिस को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आज के स्टॉक्स के ऊपर देख लेते हैं। यहाँ पे पहला स्टॉक जो है टेक महिंद्रा को हम लोगों ने शॉर्ट करने के लिए रखा था। मैंने आपको क्लियरली बताया था 1265 के नीचे निकलते ही हम लोग इमीडिएटली शॉर्ट करेंगे। ऊपर की साइड 1275 का जो है हम लोगों का स्टॉप लॉस होने वाला है। अगर जितने भी लोगों ने यहाँ पे शॉर्ट किया होगा उनको याद होगा इस कैंडल का हाई जो है वो आपको 1274.5 था, तो यहाँ पे स्टॉप लॉस जो है बिल्कुल 0.5 के लिए यहाँ पे आपको बचा और उसके बाद स्टॉक ने बहुत ही अच्छा नीचे की साइड मोमेंटम किया। तो इस स्टॉक में जो है एक अच्छा बेनिफिट हम लोगों को आज मिला। अगर और सभी स्टॉक्स की बात करें कहीं पे भी हम लोगों को एक अच्छा एंट्री नहीं मिला। महिंद्रा एंड महिंद्रा की बात करें, हम लोगों ने बाई साइड के लिए रखा था, जैसे ही 943 के ऊपर निकलता है हम लोग बाई करने वाले थे। स्टॉक कभी 943 के ऊपर निकला ही नहीं, आपको गैप डाउन ओपन हुआ, हम लोगों के स्टॉप लॉस के नीचे ही ओपन हुआ। कंटिन्यूअसली इसी लेवल को आपको यहाँ पे रेसिस्टेंस की तरह रिएक्ट करता रहा, वापस में नीचे की साइड जो है आपको फॉल हो गया। थर्ड स्टॉक की अगर बात करें अडानी पोर्ट, अडानी पोर्ट में यहाँ पे हम लोगों को गैप अप ओपन दिखा, बिल्कुल मार्जिनल था, यहाँ पे ऑलमोस्ट लेवल के अराउंड ही यहाँ पे ओपन हुआ। वन इस टू वन का टारगेट आपको यहाँ पे अचीव हुआ, उससे ज़्यादा का भी अचीव हुआ, बट यहाँ पे वन इस टू टू का टारगेट अचीव नहीं हुआ और उसके बाद जो है स्टॉक में बहुत ही ज़बरदस्त यहाँ पे फॉल देखने को मिला। तो एक चीज़ जो मैं हमेशा आप लोगों को बार बार बोलता हूँ, जो 50% पोजीशन को जो है आप लोग यहाँ पे एटलीस्ट वन इस टू वन पे जो है आप लोग यहाँ पे निकाल दी, दिया कीजिए। उसके बाद जो है रेस्ट पोजीशन को आप वहाँ पे वन इस टू टू के लिए होल्ड करके रख सकते हैं, जिससे कि अगर आपका वन इस टू वन जाने के बाद स्टॉप लॉस भी हिट होता है तो भी जो है आप यहाँ पे कुछ प्रॉफिट बना के ले जा पाए। और लास्ट स्टॉक अगर हम लोग देखेंगे चोला फाइनेंस, चोला फाइनेंस को भी हम लोगों ने यहाँ पे बाई करने के लिए रखा था, लेकिन इस स्टॉक में भी कहीं पे भी हम लोगों को एक बाइंग अपॉर्चुनिटी नहीं मिला, क्योंकि स्टॉक जो है आपको 767.5 के ऊपर कभी निकला ही नहीं। तो चलिए अब बात करते हैं हम लोग कल कौन कौन से स्टॉक्स को देखने वाले हैं। सबसे पहला स्टॉक है आपको ICICI bank. ICICI bank result के बाद से कंटिन्यूअसली यहाँ पे फॉल हो रहा है और अगर यहाँ पे हम लोग देखेंगे एक अच्छे रेंज को ICICI बैंक ने ब्रेक किया है। यहाँ पे कंटिन्यूअसली इसी रेंज में स्टॉक जो है आपको लास्ट वन मंथ से इसी रेंज में आपको ट्रेड कर रहा था। ऊपर की साइड 770, नीचे की साइड जो है 745, इस रेंज में जो है आपको स्टॉक ट्रेड कर रहा था। आज इस लेवल को स्टॉक ने ब्रेक कर दिया है। नीचे की साइड अगर देखेंगे तो 725, 720 के लेवल तक जो है स्टॉक के पास एक अच्छा स्पेस है जहां तक स्टॉक जा सकता है। तो हम लोग यहाँ पे आपको शॉर्ट करने के लिए इस स्टॉक को देखेंगे, लेकिन यहाँ पे आपको इमीडिएट शॉर्ट नहीं करना है, आपको यहाँ पे वेट करना है। स्टॉक जो है 730।
टू के नीचे निकले, आज का जो स्विंग लो है उस स्विंग लो के नीचे निकले, 732.5 के नीचे निकले। ऊपर की साइड हम लोगों का स्टॉप लॉस 740 का है, 8 पॉइंट का स्टॉप लॉस है। पहला टारगेट रहेगा 724 का, दूसरा टारगेट यहाँ पे हम लोगों का 715 का रहेगा। सेकंड स्टॉक है आपको टाटा स्टील। टाटा स्टील के अगर डेली चार्ट में देखेंगे, स्टॉक कंटिन्यूअसली आपको गिरावट के बाद एक पाउच कैंडल लास्ट के ट्रेडिंग सेशन में यहाँ पे बनाया था और वापस से आज एक बहुत ही अच्छा बुलिश कैंडल यहाँ पे बनाया है। तो इस स्टॉक में एक अच्छा रिट्रेसमेंट का मूव हम लोग 1300 के लेवल तक देख सकते हैं। तो इसी वजह से इस स्टॉक को हम लोग बाई करने के लिए देखेंगे। अब फाइव मिनट के चार्ट में अगर हम लोग यहाँ पे चलते हैं, हम लोगों का एंट्री पॉइंट सिंपल है। आज के हाई के ऊपर अगर निकलता है, वन टू फाइव फाइव के ऊपर अगर स्टॉक निकलता है, हम लोग इमीडिएटली यहाँ पे बाई करने के लिए देखेंगे। नीचे की साइड हम लोगों का स्टॉप लॉस जो है वन टू फोर थ्री का रहेगा, ट्वेल्व पॉइंट का स्टॉप लॉस रहेगा। पहला टारगेट वन टू सिक्स सेवन का रहेगा, दूसरा टारगेट वन टू एट जीरो का रहेगा। थर्ड स्टॉक है इन्फोसिस। इन्फोसिस के भी अगर डेली चार्ट में हम लोग देखेंगे, स्टॉक कंटिन्यूअसली एक ही लेवल को यहाँ पे हिट कर रहा है। अगर इस करंट लेवल पे हम लोग देखेंगे, बहुत ही अच्छा फॉल हुआ। फॉल होने के बाद वापस से आपको पुल बैक लिया। पुल बैक लेने के बाद अगर यहाँ पे हम लोग देखेंगे तो जंप जो है ज्यादा बड़ा पुल बैक नहीं ले रहा है, वापस से इसी लेवल को हिट कर रहा है और आज फिर इसी लेवल के अराउंड क्लोजिंग दिया है। जैसे ही आपको 1550 के नीचे निकलेगा, यहाँ पे हम लोगों को फिर से एक शार्प फॉल देखने को मिल सकता है। रीजन है यहाँ पे एक फ्लैग पैटर्न बन रहा है, ऑलरेडी बहुत मैसिव फॉल हुआ था। फॉल होने के बाद वापस से आपको एक यहाँ पे ऊपर की साइड से रेसिस्टेंस है एज ए ट्रेंड लाइन और नीचे की साइड में आपको एक हॉरिजॉन्टल लाइन है एज ए सपोर्ट। जैसे ही ये सपोर्ट ब्रेक होगा, वापस से हम लोगों को एक अच्छा नीचे की साइड मूवमेंट इस स्टॉक में भी दिख सकता है। तो इसलिए इस स्टॉक को भी हम लोग यहाँ पे शॉर्ट करने के लिए देखेंगे। तो हम लोग यहाँ पे आपको शॉर्ट करेंगे आज के लो के नीचे। यहाँ पे अगर हम लोग देखेंगे तो आज का लो है समवेयर अराउंड आपको 1551 के अराउंड, 1550.5 के अराउंड जो है हम लोगों का यहाँ पे आज का लो है। तो हम लोग इसी लेवल के नीचे शॉर्ट करने वाले हैं। स्टॉप लॉस जो है वो हम लोगों का यहाँ पे 1562 का रहेगा। तो 12 पॉइंट का हम लोगों का स्टॉप लॉस होने वाला है। पहला टारगेट रहेगा 1535 का, उसके नीचे अगर निकलता है तो 1520 तक का भी टारगेट हम लोगों को मिल सकता है। फोर्थ स्टॉक है यूपीएल। यूपीएल के अगर डेली चार्ट को हम लोग ध्यान से देखेंगे तो यहाँ पे भी स्टॉक ने बहुत ही एक मेजर लेवल के नीचे आपको क्लोज दिया है। 800 के राउंड नंबर लेवल के नीचे आपको इस स्टॉक ने क्लोज दिया है। नीचे की साइड देखेंगे बिल्कुल एक ही लेवल पे स्टॉक जो है कंटिन्यूअसली यहाँ पे मल्टीपल टाइम सपोर्ट ले रहा है। तो ये आपको कंटिन्यूअसली इसी लेवल के अराउंड आके सपोर्ट ले रहा है। तो यहाँ पे मल्टीपल टाइम जब कोई भी स्टॉक आपको एक लेवल पे सपोर्ट लेता है तो वो सपोर्ट जो है वीक हो जाता है कंपेरेटिवली। तो जैसे ही आपको यहाँ से नीचे फॉल करेगा इमीडिएटली अगर हम लोग देखेंगे तो नीचे के स्विंग सपोर्ट के पास जाने की कोशिश करेगा, जो कि अराउंड आपको 770 के अराउंड जो है वापस से स्टॉक यहाँ तक जा सकता है। तो हम लोग इस स्टॉक को भी शॉर्ट करने के लिए देखेंगे।
तो अगर फाइव मिनट के चार्ट में हम लोग चलते हैं, बहुत ही अच्छा रेंज बनाया है। आज भी स्टॉक ने यहाँ पे फॉल होने के बाद एक बहुत ही अच्छा रेंज बनाया है। तो हम लोग यहाँ पे आपको शॉर्ट करेंगे सेवन नाइन्टी फोर के नीचे। ऊपर की साइड हम लोगों का स्टॉप लॉस जो है 800 के ऊपर रहेगा। सिक्स पॉइंट का स्टॉप लॉस लगाना है क्योंकि नीचे की साइड अगर फॉल होगा तो बहुत ही शार्प फॉल होगा, तो इसीलिए हम लोगों का स्टॉप लॉस सिक्स पॉइंट का होगा। पहला टारगेट रहेगा सेवन एटी एट का, दूसरा टारगेट रहेगा सेवन एटी का। लास्ट स्टॉक है डॉक्टर रेड्डी। फार्मा सेक्टर में एक जबरदस्त गिरावट हम लोगों को देखने को मिल रहा है सभी के सभी फार्मा सेक्टर के स्टॉक में। नीचे की साइड एक अच्छा मूवमेंट हो रहा है। अगर हम लोग यहाँ पे डॉक्टर रेड्डी के चार्ट को भी देखेंगे तो यहाँ पे जो है आपको 4300 के नीचे एक अच्छा ब्रेकडाउन दिया, वापस से आपको कंसोलिडेट करने के बाद 4200 के नीचे एक अच्छा ब्रेकडाउन दिया, फिर आपको पुल बैक लिया, पुल बैक लेने के बाद वापस से आज 4100 के नीचे एक अच्छा क्लोजिंग दे दिया है। आज का कैंडल बहुत ही अच्छा एक बियरिश कैंडल है, तो इस स्टॉक में जो है हम लोग आगे और गिरावट देख सकते हैं। तो इसी वजह से फाइव मिनट के चार्ट में अगर हम लोग यहाँ पे चलते हैं तो स्टॉक ने आज फॉल होने के बाद सेकेंड हाफ में बहुत ही अच्छा एक रेंज बनाया है। कहीं पे भी अगर देखेंगे तो मूवमेंट जो है आपको फर्स्ट 15 टू 20 मिनट में ही हुआ, उसके बाद स्टॉक जो है बहुत ही अच्छा कंसोलिडेट किया है। तो नीचे की साइड जैसे ही आपको यहाँ पे 4073 के नीचे स्टॉक निकलता है, हम लोग इमीडिएटली यहाँ पे आपको सेल करने के लिए देखेंगे। ऊपर की साइड हम लोगों का स्टॉप लॉस होने वाला है 4096 का, तो 24 पॉइंट का स्टॉप लॉस होने वाला है। नीचे की साइड हम लोगों का पहला टारगेट रहेगा 4050 का, उसके नीचे अगर निकलता है तो हम लोगों का दूसरे टारगेट रहेगा 4025 का। तो उम्मीद करते हैं आप लोगों ने सभी लेवल्स को नोट डाउन कर लिया होगा, लेवल्स आप लोगों को बिल्कुल क्लियर हो गए होंगे, लॉजिक को आप लोगों ने ध्यान से समझ लिया होगा। तो अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आया हो, एनालिसिस अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, वीडियो को शेयर करें, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लें। धन्यवाद।